Hi everyone, first of all good afternoon to all of you. So welcome back to my YouTube channel. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एक जॉब अपडेट के बारे में और जो जॉब अपडेट रहेगी ये रहेगी जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी की। इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे पोस्ट के बारे में, कितनी कितनी वैकेंसीज हैं, उसकी लास्ट डेट कब है और उसका फीस स्ट्रक्चर जो है क्या रहने वाला है। सो इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पे विजिट कर रहे हैं so do like and subscribe my YouTube channel. So let's get started. सबसे पहले जहां पे मैं आपको बता दूं, ये वैकेंसीज जो निकाली गई हैं, ये निकाली गई हैं the cantonment board are bodies corporate functioning under the overall control of the central government and the under the provision of the cantonment board act 2006। ये वैकेंसीज निकाली गई इसमें। आप जहां पे देख सकते हैं इसकी जो डेट है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की वो स्टार्ट हो चुकी है। ये आप देख सकते हैं सिक्स ऑफ जनवरी से इसे स्टार्ट हो चुकी है और जो इसकी लास्ट डेट रहने वाली है ये आपकी रहने वाली है थर्टीएथ ऑफ जनवरी। तो इसको आप सबमिट कर सकते हैं इस एप्लीकेशन फॉर्म को। ये वेबसाइट जहां पे देख सकते हैं Jammu dot cantt dot G O V dot in, so आगे स्लैश डाल सकते हैं। तो इस तरीके से इसकी एक वेबसाइट है, इससे आप अपने फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो फॉर्म फिलअप करने से पहले आप इसकी पूरी डिटेल लीजिए कि कौन कौन से फॉर्म के लिए आप एलिजिबल हैं और कौन कौन सी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल नहीं है। जहां पे देख सकते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है मांगी गई है कैंटोनमेंट बोर्ड जम्मू की तरफ से फॉर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के लिए अंडर मेंशन कैटेगरीज पोस्ट के बारे में मेंशन किया गया है। पोर्टल आप मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। और जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है इसको फिल्ड किया जाएगा सिक्स जनवरी से ये स्टार्ट हो चुका है और तीस जनवरी इसकी लास्ट डेट रहेगी 2023 की। उसके बाद इस लिंक को डिसेबल कर दिया जाएगा, उसके बाद आप इस फॉर्म को फिलअप नहीं कर सकते हैं। तो जहां पे कैटेगरीज वाइज पोस्टों को मैं डिवाइड करके आपको जहां पे बताने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले आप देख सकते हैं ऑब्स्टेट्रिक्स एंड गायनोलॉजिस्ट स्पेशलिस्ट की जहां पे वैकेंसी जो है निकाली गई है। पे स्केल आप देख सकते हैं सिक्सटी सेवन थाउजेंड अप्रॉक्स और जे लेवल इलेवन जहां पे लिखा हुआ है। टोटल नंबर ऑफ जो वैकेंसीज है, जहां नंबर ऑफ पोस्ट जो है वन है, यानी कि ओपन मेरिट कैटेगरी के लिए सिर्फ एक ही वैकेंसीज है। एमबीबीएस होनी चाहिए with MD, MC, MS, YN, DGO या डीएनबी, ये आप देख सकते हैं from institute recognise by medical council, ठीक है, जहां पे क्लियरली मेंशन है मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया और J and K medical council, ये आपकी क्वालिफिकेशन है। नेक्स्ट बात करेंगे जहां पे जनरल ड्यूटी मेडिकल ऑफिसर की वैकेंसीज निकाली गई है। नंबर ऑफ जो पोस्ट यहाँ पे एक ही बताई गई है। सैलरी जो आपकी fifty seven, fifty two thousand से स्टार्ट होगी और जहां पे आपके पास जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए ये आपकी एमबीबीएस होनी चाहिए आपके पास from institute recognise by medical council of India, ठीक है, जहां रजिस्ट्रेशन होनी चाहिए उसकी with medical council of India और J and K medical council.
थर्ड नंबर पे जितने भी कैंडिडेट्स हैं जूनियर असिस्टेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो जहाँ पे जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट को भी निकाला गया है, जहाँ पे जूनियर असिस्टेंट की जो वैकेंसीज निकाली गई हैं जो फोर पोस्ट हैं, और जहाँ पे बताना चाहूंगा ओपन मेरिट कैटेगरी की एक है, उसके बाद एसटी की एक है, ओबीसी की एक है और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी कैंडिडेट की एक वैकेंसी है। जैसे सेम प्रोसेस होता है, आपके पास Graduation होनी चाहिए और आपके पास नॉलेज होना चाहिए टाइपिंग टेस्ट का, 35 वर्ड पर मिनट ये आपकी स्पीड जहाँ पे जो है आपसे टाइप टेस्ट करवाया जाएगा, तो इससे आप जहाँ पे इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बात करेंगे जहाँ पे सीनियर नर्स की वैकेंसीज निकाली गई है, अप्रॉक्स 35,000 जो है सैलरी जहाँ पे है। वैकेंसीज आपके पास एक ही रहेगी, ट्वेल्थ पास होनी चाहिए विद साइंस एंड डिग्री होनी चाहिए आपके पास general nursing and midwifery from recognise institute, जहां आपके पास बीएससी नर्सिंग होनी चाहिए, तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। बात करेंगे नेक्स्ट पोस्ट की, स्टाफ नर्स की वैकेंसीज जहां पे दो पोस्टें निकाली गई हैं। अप्रॉक्सीमेटली आपकी सैलरी जो रहेगी 25,000 रहेगी। मैट्रिक होनी चाहिए या उससे ज़्यादा आप बात करते हैं qualification with science and having diploma in general nursing midwifery from any recognise institute. Next बात करेंगे जहां पे मल्टीपर्पज नर्स की वैकेंसीज यहाँ पे निकाली गई है। सैलरी आपकी 19,000 रहेगी, नंबर ऑफ पोस्ट जो रहेगी एक। आपके पास मैट्रिक या अबव क्वालिफिकेशन होनी चाहिए with science and diploma in F M P H W from recognise institute. This post is only for female candidates, जहां पे सिर्फ फीमेल कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं। मिडवाइफ की बात करें तो यहाँ पे आपकी 19,000 सैलरी रहने वाली है। पोस्ट यहाँ पे एक है, मैट्रिक होनी चाहिए आपके पास और above qualification with science and diploma आपके पास होना चाहिए F M P H W from recognise institute. ये भी पोस्ट जो है फीमेल कैंडिडेट्स के लिए एलिजिबल, फीमेल कैंडिडेट्स के लिए एलिजिबल है। नर्सिंग ऑर्डरली की बात करें तो पोस्ट यहाँ पे एक है, सैलरी आपकी 14,000 रहने वाली है। मैट्रिक होनी चाहिए फ्रॉम रिकॉग्नाइज बोर्ड से। उसके बाद आया कि यहाँ जब वैकेंसीज निकाली गई है, एक ही वैकेंसी है आपके पास मैट्रिक होनी चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से। ये भी आपकी जो पोस्ट है ये सिर्फ फीमेल कैंडिडेट्स के लिए है। इलेक्ट्रिशियन की यहाँ पे वैकेंसीज निकाली गई है, ये आप देख सकते हैं 19,000 सैलरी रहने वाली है। पोस्ट यहाँ पे एक है, आपके पास मैट्रिक होनी चाहिए। अबव क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए इलेक्ट्रिशियन फ्रॉम आईटीआई से। फिर जूनियर प्लम्बर की यहाँ पे वैकेंसीज निकाली गई है। जूनियर प्लम्बर की जहाँ पे एक ही पोस्ट आपको देखने को मिलेगी। मैट्रिक जहाँ उससे ज्यादा क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए, डिप्लोमा आपके पास प्लम्बिंग फ्रॉम आईटीआई का डिप्लोमा आपके पास होना जरूरी है, ठीक है। माली की बात करें तो 14,000 सैलरी रहने वाली है, दो वैकेंसीज हैं, टेंथ पास होनी चाहिए आपके पास, विद वन ईयर आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए कोर्स ऑफ गार्डनर का, माली का, from government recognise institute university, ठीक है। फिर ऑर्डरली की जहां पे वैकेंसीज है, पोस्ट एक है आपके पास, मैट्रिक होनी चाहिए आपके पास रिकॉग्नाइज बोर्ड से। उसके बाद चौकीदार की भी वैकेंसीज यहाँ पे निकाली गई है, 14,800 जो सैलरी रहने वाली है, फोर वैकेंसीज हैं, मैट्रिक होनी चाहिए आपके किसी भी बोर्ड से, किसी भी कोई भी रिकॉग्नाइज बोर्ड है उससे आपकी मैट्रिक होना जरूरी है। ड्राइवर की जहां पे वैकेंसीज है, एक ही पोस्ट है, मैट्रिक जहां आपके पास अब क्वालिफिकेशन की बात करें तो रिकॉग्नाइज बोर्ड से होनी चाहिए, आपके पास वैलिड जो है एच जी पी या पीएसपी ड्राइविंग लाइसेंस जो है होना जरूरी है।
एज लिमिटेशन की बात करें तो नेम ऑफ पोस्ट आप देख सकते हैं। सबसे पहले हमने जिस पोस्ट के बारे में बात की, आपकी एज जो है ट्वेंटी थ्री से थर्टी फाइव होना जरूरी है। जूनियर असिस्टेंट और बाकी वैकेंसीज के लिए आपकी एज जो है ट्वेंटी फर्स्ट से थर्टी ईयर होना जरूरी है। इक्कीस से तीस साल आपकी एज होना जरूरी है, तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। अब द कट ऑफ जो डेट रहेगी एज लिमिट की, ये आपकी रहेगी तीस तीस of thirty of January two thousand twenty three. आप जहाँ पे देख सकते हैं ओपन मेरिट जहाँ ये ईडब्ल्यूएस कैटेगरी कैंडिडेट के लिए कोई भी एज रिलैक्सेशन नहीं है। ओबीसी के लिए तीन साल है, एस सी एस टी के लिए फाइव ईयर्स है, पीएच के लिए टेन ईयर है, पीएच प्लस ओबीसी के लिए थर्टीन ईयर और पीएच प्लस एस सी के लिए आपकी फिफ्टीन ईयर है, एक्स सर्विसमैन के लिए तीन ईयर का जहाँ पे छूट दी गई है। उसके बाद एक्स सर्विसमैन ओबीसी आपकी सिक्स ईयर रहेगी, ex serviceman S S T S C S T eight year और डिपार्टमेंटल जो एग्जाम कैंडिडेट्स होंगे उनके अप टू फोर्टी ईयर्स रहेगी और डिपार्टमेंटल जो कैंडिडेट्स होंगे ओबीसी कैटेगरी की उनकी एज रहेगी अप टू फोर्टी थ्री ईयर और डिपार्टमेंटल जो कैंडिडेट होंगे एस सी एस टी उनकी एज रहेगी up to forty five year. तो ये देख सकते हैं इस तरीके से। अब यहाँ पे आ, सबसे इंपॉर्टेंट है फीस स्ट्रक्चर्स के बारे में। सभी कैंडिडेट्स बोलते हैं फीस की क्या रहने वाली है। देखिए अगर जनरल ओपन मेरिट कैटेगरी से है तो आपकी फी जो है बारह सौ रुपये रहेगी, ओबीसी की भी बारह सौ है और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी कैंडिडेट की भी बारह सौ है। एक्स सर्विसमैन अगर आप मैन डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स हैं ओपन मेरिट या ओबीसी कैटेगरी की तो आपकी फी जो रहेगी बारह सौ। फिर यहाँ पे बात करेंगे जहाँ पे female S C S T P H transgender के लिए यहाँ पे फी में रिलैक्सेशन की गई है और इनकी जो फी रहेगी वो रहेगी एट हंड्रेड। बाकी सभी कैटेगरी की बात तो जहां पे क्लियरली मेंशन है एट हंड्रेड फी रहेगी जितने भी कैंडिडेट्स के बारे में मैंने आपको बताया। बाकी ज्यादातर जो फी है वो आपकी ट्वेल्व हंड्रेड ही रहने वाली है। तो मोड ऑफ एप्लीकेशन जैसे मैंने आपको बता दिया सिक्स जनवरी से स्टार्ट है, लास्ट डेट तीस जनवरी रहेगी और डाउनलोड कर सकते हैं आप एडमिट कार्ड को टू बी इंटीमेटेड वेबसाइट या पोर्टल में आपको इंटीमेट कर दिया जाएगा कब इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये एक फुल नोटिफिकेशन निकाला गया है, इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरा का पूरा जहां पे बताया गया है, तो आप इन पोस्ट के लिए एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं अगर आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। तो ये अपडेट है, ये वैसे तो काफ़ी दिनों से जो अपडेट आई है, मुझे वीडियो यहाँ पे बनाया नहीं, तो आज इसको कर सकते हैं आप जितने भी कैंडिडेट्स हैं। तीस जनवरी इसकी लास्ट डेट रहेगी। तो पूरा का पूरा प्रोसेस यहाँ पे बताया गया है किस तरीके से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक जो है मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, कीप ग्रोइंग विद shamsher, आप टेलीग्राम पे सर्च कीजिएगा मेरा चैनल, तो वहां से इसको मैं डाउनलोड, इसको पीडीएफ को वहां पे शेयर कर दूंगा, वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये था फ्रेंड्स आज का हमारा वीडियो, जो अपडेट आई थी जेकेएसएस, सॉरी जहां पे अपडेट जो आई थी जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी के यूथ के लिए एक अपडेट आई थी, जो जॉब वैकेंसीज निकाली है उसके रिलेटेड। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। Thank you friends, good bye and take care.